Snow Music Studio.
नमस्कार, मैं शरद राजवंशी हाजिर हूं अभीतक की खास खबरों के साथ। आइए नजर डालते हैं मुरादाबाद मंडल की खास खबरों पर। bijnor में कलेक्ट्रेट परिसर में धरना प्रदर्शन मना करने पर राष्ट्रीय किसान मजदूर संगठन के बैनर तले सैकड़ों किसान इकट्ठा होकर प्रदर्शन करते हुए कलेक्ट्रेट पहुंचे और जोरदार नारेबाजी करते हुए कलेक्ट्रेट परिसर में धरने पर बैठे। भारी संख्या में पुलिस बल तैनात रहा। जिलाधिकारी bijnor के आदेशानुसार धामपुर, नगीना व नजियाबाद में खाद्य विभाग की टीमों ने नगरों में मसाला व्यापारियों की दुकानों के खाद्य मसालों के भरे सैंपल भेजे प्रयोगशाला। धामपुर में खाद्य विभाग की टीम तथा व्यापार मंडल के बीच हुई नोकझोंक। अफजलगढ़ में एक तेज रफ्तार बाइक ने साइकिल को मारी टक्कर। हादसे में साइकिल सवार एक व्यक्ति की मौके पर ही हुई मौत। पुलिस ने सबको कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। चांदपुर में गरीब किसान को घर दिलाने के लिए भारतीय किसान यूनियन टिकैत का धरना प्रदर्शन तहसील परिसर में हुआ शुरू। आरोप है कि बिना नोटिस सूचना के प्रशासन ने किसान का तोड़ा मकान। चांदपुर के दतियाना जलीलपुर पुल की अप्रोच टूटने से राहगीरों को हो रही परेशानी। जान जोखिम में डालकर राहगीर गंगा को कर रहे पार। प्रशासन व पुलिस की अनदेखी से हो सकता है बड़ा हादसा। अमरोहा कलेक्ट्रेट में भारतीय किसान संघ के पदाधिकारियों ने किसानों की तमाम समस्याओं को लेकर कलेक्ट्रेट में नारेबाजी करते हुए किया प्रदर्शन। किसानों ने सरकार पर चुनावी वादों को पूरा नहीं करने का लगाया आरोप। अमरोहा के हसनपुर कोतवाली क्षेत्र के गांव में दबंगों ने दिव्यांग युवक और उसकी पत्नी के साथ की पिटाई। पुलिस मामले की जांच में जुटी। वीडियो सोशल मीडिया पर हो रहा वायरल। sambhal पुलिस ने चोरी के माल के साथ दो अभियुक्तों को किया गिरफ्तार। दोनों के पास से चोरी के माल को किया बरामद।
मुरादाबाद में चोरों ने दिनदहाड़े एक घर के ताले तोड़कर की चोरी। घटना घर के सामने लगे सीसीटीवी कैमरे में हुई कैद। पीड़ित ने पुलिस को तहरीर देकर कार्रवाई की मांग की। जनपद bijnor में पुलिस अधीक्षक के आदेश पर अपर पुलिस अधीक्षक पूर्वी धामपुर व क्षेत्राधिकारी धामपुर के निर्देशन में अपराध व अपराधियों के विरुद्ध चलाए जा रहे अभियान के अंतर्गत थाना seohara पुलिस ने दो शातिर चोरों को चोरी की 9 मोटरसाइकिल के साथ किया गिरफ्तार। जिलाधिकारी bijnor अंकित कुमार अग्रवाल ने ग्राम लखूवाला में स्कूल का एवं छाछरी टीप स्थित गौशाला का किया निरीक्षण। लखनऊ में महिला आरक्षण बिल लोकसभा में पास होने पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जताई खुशी और कहा, बिल भारतीय लोकतंत्र को और देने वाला है मजबूती। bijnor पुलिस अधीक्षक द्वारा पुलिस लाइन परेड ग्राउंड में समस्त थानों पर तैनात बीट आरक्षी व मुख्य आरक्षी गण के साथ की गई गोष्ठी। गोष्ठी में समस्त पुलिसकर्मियों को पूर्ण निष्ठा से अपनी ड्यूटी व कर्तव्यों दायित्वों का निर्वाह करने के संबंध में दिए गए आवश्यक दिशा निर्देश। bijnor में भारतीय किसान यूनियन के सैकड़ों कार्यकर्ता देर रात सीएमओ ऑफिस पहुंचे और जोरदार नारेबाजी करते हुए दफ्तर में धरने पर बैठे। पोस्टमार्टम की वीडियोग्राफी के नाम पर कर्मचारियों द्वारा पैसे मांगने का लगाया आरोप और कार्रवाई की मांग की। हरेवली क्षेत्र के गांव खिंजरपुर में महंत समन दास जी महाराज के जन्मदिन के उपलक्ष्य में विशाल शोभायात्रा का किया गया आयोजन। ढोल बाजे के साथ निकाली गई शोभा यात्रा। अमरोहा में मुस्लिम कमेटी ने किया जलसे का आयोजन। तिलावते कुरान से हुआ जलसे का शुभारंभ। अमरोहा के हसनपुर तहसील क्षेत्र में दो अलग अलग सड़क दुर्घटनाओं में दो महिलाओं की हुई मौत। महिलाओं की मौत से परिजनों में मचा कोहराम। पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा।
sambhal में पुलिस विभाग के सिपाही ने महिला दरोगा से की अभद्रता और गाली गलौच। महिला दरोगा की शिकायत पर पुलिस ने दोनों सिपाहियों के विरुद्ध एफआईआर दर्ज करते हुए किया गिरफ्तार। sambhal में पुलिस और पशु तस्करों के बीच हुई मुठभेड़, दोनों तरफ से फायरिंग में एक बदमाश के पैर में लगी गोली। घायल बदमाश को इलाज के लिए चिकित्सालय में कराया गया भर्ती, दो आरोपी अभी फरार। मुरादाबाद पुलिस ने रजिस्ट्री दफ्तर के बाहर कार के बोनट से कारोबारी का रुपए भरा बैग चोरी करने वाले भाई बहन को 24 घंटे के अंदर किया गिरफ्तार। पुलिस ने आरोपियों के पास से चोरी किए गए रुपए और बैग में रखी चेकबुक की बरामद। मुरादाबाद में 9वीं कक्षा की छात्रा ने अपने दोस्त को नजरअंदाज किया तो आरोपी दोस्त ने स्कूल से घर लौटते समय 3 दिन पूर्व छात्रा पर किया हमला। पुलिस ने आरोपी दोस्त को किया गिरफ्तार। मंडल मुरादाबाद में पहली बार abhi tak news channel का डिजिटली महाअवतार। अब आपके मोबाइल में होगा न्यूज एवं मनोरंजन का अनोखा संसार। गूगल प्ले स्टोर में जाकर abhi tak news channel download करें और अपने मोबाइल में देखें जनरल नॉलेज पर आधारित जीनियस कॉन, स्वास्थ्य से संबंधित कार्यक्रम, हेल्थ केयर, गानों पर आधारित सुनहरे पल, अपने मंडल की न्यूज और ढेर सारे मनोरंजन के कार्यक्रम अपने मोबाइल में अभी डाउनलोड करें abhi tak news channel. अब खबरें विस्तार से।
चांदपुर नगर की श्री कृष्ण गौशाला में भगवान श्री कृष्ण के बड़े भाई बलराम जी के जन्म दिवस पर भंडारे का आयोजन किया गया, जिसमें सैकड़ों श्रद्धालुओं ने प्रसाद ग्रहण किया। भादो मास की शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को भगवान कृष्ण के बड़े भाई बलराम जी ने जन्म लिया था। बलराम जी के जन्म उत्सव पर चांदपुर नगर की श्री कृष्ण गौशाला में भंडारे का आयोजन किया गया, जिसमें नगर के सैकड़ों श्रद्धालुओं ने गौशाला पहुंचकर प्रसाद ग्रहण किया। गौशाला संचालकों ने बताया कि विगत वर्षों से गौशाला में बलराम जी के जन्मोत्सव पर भंडारे का आयोजन किया जाता है, जिसमें कढ़ी, चावल एवं हलवे का प्रसाद बनाकर श्रद्धालुओं में वितरित किया जाता है। भंडारे की समस्त व्यवस्था विपुल माहेश्वरी एडवोकेट द्वारा किया गया। भंडारे में सहयोग करने वाले गौशाला समिति उमेश कुमार गोयल, लक्ष्मी नारायण अग्रवाल, मयंक अग्रवाल, प्रमोद शर्मा, कुसुम सैनी, विमल अग्रवाल, विशाल कर्णवाल, अश्विनी जिंदल, आशु गोयल, सुबोध गुप्ता, कपिल चौधरी, वीरेंद्र राजपूत आदि का सहयोग रहा। चांदपुर से अजय कुमार कौशिक की रिपोर्ट।
ये हमारी गौशाला में आज जो भंडारा किया जा रहा है, ये श्री कृष्ण जी के बड़े भाई बलराम जी के जन्म के उपलक्ष्य में हो रहा है और ये एक ही के कराते हैं हमारे यहाँ श्री विपिन भास्कर जी, उनके द्वारा सब किया जा रहा है। और ये भंडारा पिछले कई सालों से हुआ जा रहा है यहाँ। और ये गौशाला हमारी करीब 55 साल पुरानी है और इसको हम बहुत लोग चला रहे हैं और चांदपुर के सभी लोग परिवार में इसके साथ जुड़े हुए हैं और उनके सहयोग से गाड़ी चल रही है और बहुत अच्छी तरह से गौशाला चल रही है। मैं पिछले 12 साल से देख रहा हूँ और दिन पर दिन तरक्की होती जा रही है। बहुत सी गौशाला है, लोग सब लोग बहुत सहयोग करते हैं, उस सहयोग के हिसाब से गौशाला हमारी चल रही है।
आज क्या क्या कार्यक्रम हुए सुबह से लेकर अब तक?
सुबह से पहले यज्ञ किया गया, तत्पश्चात भंडारे का प्रोग्राम है, 11:30 शुरू कर रखा है और चल ही रहा है। ईश्वर के पास है, भगवान के पास है, भंडारा चल रहा है, सब लोग लगे हुए हैं बहुत अच्छी तरह से, सब लोग सब तन मन से सब लोग काम करते हैं, कर रहे हैं।
मैं लक्ष्मी नारायण, कोषाध्यक्ष, गौशाला चांदपुर। ये भंडारा हमारा गत पिछले काफी वर्षों से होता चला आ रहा है। इसमें कढ़ी, चावल, रायता और हलवे का प्रसाद लगता है। काफी श्रद्धालु आता है और हम कमेटी के 11-12 आदमी पूरी तरह तन मन धन से गौशाला से जुड़े हुए हैं। हमारे लिए तो गौशाला ही सर्वोपरि है। सारे देवी देवता गाय में वास करते हैं और हम गाय के सेवक हैं। मेरा सभी से ये अनुरोध रहेगा कि अपने जीवन काल में एक बार गौशाला आके जरूर देखें। निसंदेह आपको यहाँ आने के बाद बहुत आनंद और असीम सुख की प्राप्ति है।
इस तरह के आयोजन और भी होते हैं क्या गौशाला में?
साल में हम 2 बार तो भंडारा करते हैं, एक आप अब करेंगे और एक अब 15-20 दिन के बाद होते हैं। उसके उपरांत जैसे कुछ लोग गौदान वगैरह करते हैं तो वो भी हमारे यहाँ सहर्ष मिल जाती है।
bijnor जिले की चांदपुर तहसील के ब्लॉक जलीलपुर अंतर्गत लगभग एक दर्जन बाढ़ग्रस्त गांव में नुकसान का मौके पर पहुंचकर अपर जिलाधिकारी वित्त एवं राजस्व एवं उप जिलाधिकारी ने सर्वे कराया। सरकार से मिलेगी आर्थिक मदद। सर्वे का काम हुआ शुरू। पिछली 2 माह से चांदपुर तहसील के ब्लॉक जलीलपुर के अंतर्गत दर्जनों गांव बाढ़ की चपेट में थे। बाढ़ग्रस्त गांव के किसानों को कई तरह की क्षति पहुंची है। बाढ़ के पानी में किसानों की खड़ी फसल महीने भर से डूबी रही, जिस कारण फसल पूरी तरह गलकर नष्ट हो गई। वहीं दूसरी ओर किसानों के घरों में भी बाढ़ का पानी पहुंचा, जिस कारण किसानों की आजीविका भी बाधित हुई। वहीं दुधारू पशुओं की भी हानि हुई है। 1.5 माह से बाढ़ के पानी का दंश झेल रहे किसानों की फसल पूरी तरह से गलकर नष्ट हो गई है। चांदपुर तहसील की उपजिलाधिकारी ऋतु रानी ने बताया कि बाढ़ग्रस्त ग्राम सलेमपुर, रायपुर, जलालपुर, सीकरी, नारनौर खानपुर, दतियाना, जमालुद्दीनपुर, खददन, स्याहली, मुजफ्फरपुर खादर का सर्वे का काम शुरू हो गया है। जिन किसानों की फसल नष्ट हुई है, फसल का सर्वे कराकर शासन को रिपोर्ट भेजी जाएगी। जिन किसानों का मकान बाढ़ में क्षतिग्रस्त हुआ है या गिरा है तथा बाढ़ में जनहानि का भी सर्वे कराया जा रहा है। बाढ़ग्रस्त गांव का सर्वे कराकर उसकी संपूर्ण रिपोर्ट जिलाधिकारी के माध्यम से शासन को भेजी जाएगी। उसी के अनुसार किसानों को क्षतिपूर्ति के रूप में मदद दी जाएगी।
उप जिलाधिकारी ने बताया कि ग्राम रायपुर खादर में डूबने से किसान की मौत हो गई थी। एक सप्ताह के अंदर सरकारी सहायता मृतक के परिवार को उपलब्ध कराई गई थी। उन्होंने ये भी बताया कि अब सर्वे का कार्य तेज गति से कराया जा रहा है। अपर जिलाधिकारी स्वयं बाढ़ग्रस्त गांव में पहुंचे हैं। बहुत ही जल्दी सर्वे रिपोर्ट बनाकर शासन को भेज दी जाएगी, जिसके आधार पर किसानों को उचित मुआवजा दिलाया जाएगा। चांदपुर से अजय कुमार कौशिक की रिपोर्ट।
कल अपर जिलाधिकारी वित्त एवं राजस्व की उपस्थिति में जितना भी हमारा जो खादर का क्षेत्र है, जहां पर बाढ़ के कारण जो फसलें हमारी प्रभावित हुई है या फसलों में हमारा नुकसान हुआ है, उन फसलों से संबंधित अभी सर्वे कराया जा रहा है। उन सर्वे का हमने निरीक्षण किया कि सर्वे सही होना चाहिए और जितने भी संबंधित किसान हैं या प्रभावित किसान हैं, उन प्रभावित परिवारों को, किसानों को सही लाभ और सही मुआवजा उपलब्ध कराया जा सके। उसी के संबंध में इस पूरा सर्वे था।
चांदपुर नगर पालिका परिषद के सभासदों ने उपजिलाधिकारी को नगर में फैल रही है अव्यवस्था से अवगत कराया तथा ज्ञापन सौंपा। चांदपुर नगरपालिका परिषद के सभासदों ने उप जिलाधिकारी ऋतुरानी से मिलकर नगर की विद्युत, जल, सड़क, सफाई की व्यवस्थाओं पर नाराजगी व्यक्त की तथा पालिका में तैनात अधिकारियों एवं कर्मचारी के रवैये से अवगत कराया। सभासदों ने उप जिलाधिकारी को बताया कि नगर पालिका में तैनात अधिकारी व कर्मचारी नगर पालिका में आने वाले फरियादी एवं सभासदों से गंदा व्यवहार करते हैं। सभासदों ने उप जिलाधिकारी से कहा कि नगर में सफाई की व्यवस्था बेहद खराब है। इस समय बुखार जैसी गंभीर बीमारियां फैल रही हैं। प्रकाश की व्यवस्था भी ठीक नहीं है। नगर की दर्जनों सड़कें गड्ढा युक्त हैं तथा नगर में जल की आपूर्ति भी समय से नहीं हो पा रही है। सभी सभासदों ने नगर पालिका द्वारा नगर में विकास कार्य न कराए जाने की शिकायत की। उपजिलाधिकारी ने सभी सभासदों की समस्या को सुना तथा आश्वासन दिया एक बार सभी सदस्यों की बैठक की जाएगी तथा शिकायतें सुनी जाएगी। चांदपुर से अजय कुमार कौशिक की रिपोर्ट।
मामला ये है, हम नगर पालिका जाते हैं सभासद सब, तो हमारी समस्याओं का समाधान नहीं हो रहा।
क्या क्या समस्या है यहाँ पे?
समस्या ये है, पानी की है, लाइट की कहाँ है भाई, इस लाइट से कम और कूड़ा ना उठना टाइम पे, नाली की सफाई सही नहीं हो रही, छिड़काव नहीं हो रहा, डेंगू चल रहा है इस टाइम, कोई अधिकारी सुनने को तैयार नहीं है हमारी।
और जो सड़कें जो जर्जर हो रही हैं इसके बारे में क्या कहना है?
सड़कें तो रखी गई हैं, अब बोर्ड की मीटिंग होगी तो हमें आश्वासन दिया, हमने 3-3 4-4 सड़कें दी हैं बाहर से, तो उसमें तो काम हो रहा होगा, जल्दी बोर्ड में मीटिंग हो जाएगी। मगर ये मैडम तो बिल्कुल सुनने को तैयार नहीं है हमारी। हम कहते हैं सभासद तो हमें और धमकी देती, मैं छुट्टी पे चली जाऊंगी या ट्रांसफर करवा लूंगी। और बाबू तो कोई से कतई भी काम करने को तैयार नहीं है। हम नगर पालिका कल सभासद गए तो बाबू ताला लगा के 9 2 11 हो गए। फिर
अभी नगर पालिका के सभी सभासदों ने ज्ञापन दिया। उनमें ज्ञापन में उनकी कुछ समस्याएं थी, जैसे नगर में साफ सफाई को लेकर, डेंगू और अन्य जो नगर पालिका की जो व्यवस्था चरमराई है उसे लेकर। तो अभी इसमें यही रहेगा कि एक बार नगर पालिका के सभी अधिशासी अधिकारी के साथ बैठकर एक मीटिंग कर लेते हैं, जो भी इनकी समस्याएं हैं उन समस्याओं का समाधान निकालकर उस पर आवश्यक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। धन्यवाद।
शेरकोट पुलिस द्वारा 5 महीने से गुमशुदा नाबालिग युवती को बरामद कर सकुशल परिजनों को किया सुपुर्द। पुलिस के इस कार्य की हो रही प्रशंसा। प्राप्त जानकारी के अनुसार मकसूद अहमद मोहल्ला काजी सराय कस्बा व थाना शेरकोट ने बताया कि मेरी पुत्री नाबालिग और मानसिक रूप से सही नहीं है। दिनांक 24 अप्रैल 2023 को बिना बताए घर से चली गई थी। तत्पश्चात शेरकोट थाना में परिजनों द्वारा रिपोर्ट दर्ज कराई गई थी, जिसके बाद थाना शेरकोट की पुलिस ने कड़ी मशक्कत के बाद मेरी बेटी नाजिया को ढूंढ निकाला है। कहा कि बेटी पूर्ण रूप से स्वस्थ है। मोहम्मद अहमद की पुत्री 5 महीने से गुमशुदा थी, जिसकी नवनियुक्त शेरकोट थाना प्रभारी प्रिंस शर्मा एवं शेरकोट सुभाष चंद्र बोस चौकी प्रभारी संजय कुमार त्यागी के द्वारा प्रयासों से लड़की को तलाशा गया है, जिसकी जनता में सूचना मिलने पर शेरकोट थाना अध्यक्ष प्रिंस शर्मा के सराहनीय कार्य की प्रशंसा की जा रही है। शेरकोट से रंजीत सिंह की रिपोर्ट।
अब वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का, पर जाइएगा नहीं, देखते रहिए abhi tak। मंडल मुरादाबाद में पहली बार abhi tak news channel का डिजिटली महाअवतार अब आपके मोबाइल में होगा न्यूज एवं मनोरंजन का अनोखा संसार। गूगल प्ले स्टोर में जाकर abhi tak news channel download करें और अपने मोबाइल में देखें जनरल नॉलेज पर आधारित जीनियस कॉन, स्वास्थ्य से संबंधित कार्यक्रम, हेल्थ केयर, गानों पर आधारित सुनहरे पल, अपने मंडल की न्यूज और ढेर सारे मनोरंजन के कार्यक्रम अपने मोबाइल में अभी डाउनलोड करें abhi tak news channel.
Bijnor में राष्ट्रीय किसान मजदूर संगठन के बैनर तले सैकड़ों किसान इकट्ठा होकर प्रदर्शन करते हुए कलेक्टरेट पहुंचे और कई मांगों को लेकर जोरदार नारेबाजी करते हुए कलेक्टरेट परिसर में धरने पर बैठ गए। जिला प्रशासन की रोक के बावजूद किसान कलेक्ट्रेट में घुसे, भारी संख्या में पुलिस बल तैनात। दरअसल राष्ट्रीय किसान मजदूर संगठन के बैनर तले सैकड़ों किसान इकट्ठा होकर जोरदार प्रदर्शन करते हुए ट्रैक्टर ट्रालियों में सवार होकर नुमाइश ग्राउंड पहुंचे और वहां से इकट्ठा होकर पैदल सभी किसान प्रदर्शन करते हुए कलेक्टरेट पहुंचे और कलेक्टरेट पहुंचकर जोरदार नारेबाजी करते हुए कई मांगों को लेकर धरने पर बैठ गए। हाल ही में bijnor के जिलाधिकारी अंकित कुमार अग्रवाल ने कलेक्टरेट परिसर कई दफ्तर और कोर्ट का हवाला देते हुए कलेक्ट्रेट परिसर में धरना प्रदर्शन करने पर रोक लगाई थी, जिसके चलते कलेक्ट्रेट में बाकायदा एक बोर्ड लगा दिया गया था और कलेक्ट्रेट के मेन गेट पर एक बैरियर भी लगवा दिया था। संगठन के जिला अध्यक्ष विनोद कुमार बिट्टू का कहना है कि 11 तारीख को किसानों के एक प्रतिनिधि मंडल जिलाधिकारी से मिला था और बाढ़, गन्ना व अन्य कई समस्याओं को लेकर ज्ञापन दिया था।
और अवगत कराया था कि हमारी समस्याओं का निस्तारण जल्द कराए, हम कोई धरना पंचायत नहीं करेंगे। जिलाधिकारी ने हमसे तो कुछ नहीं कहा, लेकिन बाद में bijnor कलेक्टरेट में किसानों द्वारा किसी भी धरना प्रदर्शन पर रोक लगाई थी, जिससे किसान गुस्से में हैं, जिसको लेकर सैकड़ों किसान इकट्ठा होकर कलेक्ट्रेट पहुंचे। bijnor से नीरज कुमार की रिपोर्ट।
हम 11 तारीख में ज्ञापन देने आए थे, हमारी मासिक पंचायत थी। तो 11 तारीख में जो है क्या कहें, माननीय जिलाधिकारी महोदय ने ज्ञापन दिया। हमने अपनी समस्या दी, बाढ़ की, गन्ने की, कई समस्या दी कि इसका निस्तारण करा दो 19 तारीख तक, तो हम कोई पंचायत पंचायत नहीं करने गए। तो जिलाधिकारी महोदय बोले कि तुमने वो भी ली नहीं परमिशन। तो हमने कहा परमिशन तुम्हें, हमने ज्ञापन देते तो परमिशन कहेगी। तो उन्होंने हमसे तो कुछ नहीं किया, लेकिन बाद में अखबार में चला कि वो किसान जो है कलेक्ट्रेट में नहीं आ सकता, पंचायत नहीं करने का किसान ना किसान कलेक्ट्रेट में अगर हो करो इंदिरा बाल भवन में। तो उस दिन से ही सभी कार्यकर्ताओं को और सब किसान भाइयों को लगी कि पंचायत कलेक्ट्रेट में होगी। तो आज जो है पहली विजयी तो ये हो कि हम कलेक्ट्रेट के अंदर सब किसान साथी पहुंचे हैं, तो सबसे बड़ी जीत तो हमारी ये हो। और आगे जो हम अपनी मांग के लिए आए हैं उसका पता चलेगा सोल्यूशन, क्या सोल्यूशन होता है नहीं होता, अगली रणनीति आगे तय करेंगे।
हाँ, अगर आप लोगों की मांग पूरी नहीं हुई तो अगला कदम क्या आपका होगा?
अगला कदम जो पूरा संगठन मिलकर पूरे किसान भाई बैठ कर उसमें तय करेंगे, मैं अकेला उसमें तय नहीं कर सकता, सब किसान भाइयों की बात है, वो तय करेंगे।
डीएम।
जी बता, क्या मामला?
आज हम सब किसान भाई संगठन के पदाधिकारीगण यहाँ कलेक्ट्रेट में पहुंचे हैं और बहुत ही हमें खुशी है इस बात की कि आज जो है किसान का स्वाभिमान बचाने का किसान भाइयों ने, कार्यकर्ताओं ने काम किया। यहाँ डीएम महोदय ने एक हिटलर शाही बयान जारी करा था कि कलेक्ट्रेट में कोई किसान नहीं बैठने का। ये हिटलर शाही बयान जिसका पूरे समाज में, पूरे किसान में, मजदूर में आक्रोश था और अपने स्वाभिमान को लेकर चिंतित थे सब लोग। तो किसान ने ठाना कि भाई कलेक्ट्रेट में किसान नहीं जाने का तो फिर कौन जाओ। आज किसान यहाँ पहुंच गया है, ये अपने स्वाभिमान की लड़ाई हम जीत गए हैं। अब समस्या के बारे में बात होगी, उसमें समाधान होगा तो ठीक है, वरना आंदोलन आगे चलेगा। अब समस्या के बारे में बात होगी, उसमें समाधान होगा तो ठीक है, वरना आंदोलन आगे चलेगा।
धामपुर में bijnor से आई खाद्य विभाग की टीम ने नगर के बड़ी मंडी स्थित दो मसाला व्यापारियों के दुकान से खाद्य मसाले के सैंपल भरे। खाद्य विभाग की टीम तथा व्यापार मंडल के बीच हल्की नोकझोंक भी हुई। बाद में खाद्य विभाग की टीम ने दो दुकानों से मसाले को सैंपल भरकर प्रयोगशाला में भेजने की बात कही। खाद्य विभाग की टीम के निरीक्षण की सूचना से व्यापारियों में हड़कंप मच गया। जानकारी के अनुसार जिला खाद्य विभाग की टीम को धामपुर के बड़ी मंडी में कुछ दुकानदारों के द्वारा मिलावटी मसाले की बिक्री करने की सूचना मिली थी। इस सूचना के आधार पर मुख्य खाद्य सुरक्षा अधिकारी संजीव कुमार टीम के साथ बड़ी मंडी पहुंचे। खाद्य विभाग की टीम ने कई दुकानों का चेकिंग करते हुए दो दुकानों से विभिन्न मसाले के सैंपल संरक्षित किया। खाद्य सुरक्षा अधिकारी ने बताया कि सभी सैंपलों को जांच के लिए लैब भेजा जाएगा तथा उनकी रिपोर्ट आने के बाद यदि मसाले मिलावटी पाए जाते हैं तो संबंधित दुकानदार के खिलाफ उचित कार्रवाई की जाएगी।
उधर खाद्य विभाग की टीम के जाकर सैंपल भरने की जानकारी मिलने पर व्यापार मंडल के पदाधिकारी भी मौके पर पहुंच गए तथा टीम के साथ बिना सूचना दिए आने पर रोष जताया। खाद्य विभाग की टीम में मुख्य खाद्य निरीक्षक संजीव कुमार, कमलेश कुमार, राजीव कुमार, यगदत्त, जितेंद्र कुमार आदि मौजूद रहे। धामपुर से प्रमोद कुमार सैनी की रिपोर्ट।
लाइसेंस वो चेक करने थे कि कितने लोग जो है बिना लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन के कार्य कर रहे हैं। दूसरी चीज़ जो है कुछ खाद्य पदार्थों की मिलावट की जांच के लिए नमूना भी संग्रहित करने की बात कर रहे हैं। वो तो जांच के बाद पता लगेगा, जांच के हिसाब से जैसी रिपोर्ट होगी उसके हिसाब से कार्रवाई होगी।
सर, इनकी शिकायत जो है ऊपर अधिकारियों से की गई थी कि कुछ
जी, एसडीएम साहब के यहाँ से हमको इन्फॉर्मेशन मिली है कि उनके यहाँ से हमको शिकायत ट्रांसफर हुई है।
पूरे जनपद में चल रहा है अभियान लगातार, ठीक, नजीबाबाद, नगीना और सब जगह चल रहा है जहाँ जहाँ की शिकायतें आ रही हैं।
अच्छा, यहाँ से पहले कहाँ
यहाँ धामपुर में किस चीज़ का है,
धामपुर में 3 जगह, इससे पहले हमने नगीना में भरा।
किया आपने?
किस चीज़ का सैंपल भरा है सर?
यहाँ पे तो मसालों के हैं और वहाँ पे भी मसाले और होटल में जो इस तरह की सड़ी गली चीजें थी, उस चीजों को लेके कार्रवाई हुई।
ये अभियान जो है दिवाली तक चलेगा?
तो हाँ, समय समय पर चलता रहेगा, डायरेक्शन जैसे जैसे शासन से मिलती रहेंगी अभियान चलता रहेगा।
एक
चीज की क्वालिटी जो है वो पैसे से डिसाइड नहीं होती है, किसी भी चीज की क्वालिटी जो है उसकी जांच के बाद ही पता चलती है कि ये ठीक है या गलत है।
जी।
ठीक, पैसे से उसका कोई आधार नहीं है, ये तो एक सामान्य प्रक्रिया है।
seohara में इसको एक विभाग का दूसरे विभाग पर अत्याचार कहें या सरकारी काम का ढुलमुल रवैया की एक तरफ तो स्कूली बच्चों को सुविधाएं देने के लिए नवनिर्माण कराया जा रहा है, तो दूसरी तरफ इसके लिए दूसरे स्कूली बच्चों को शौचालय, पानी आदि से वंचित कर दिया गया। जी हां, ऐसा एक ये मामला है ग्राम पंचायत महमूदपुर के ग्राम गोवर्धनपुर का, जहां कस्तूरबा इंटर कॉलेज के आवासीय परिसर का निर्माण चल रहा है, लेकिन इसको पूरा करने के लिए पास में ही स्थित सरकारी विद्यालय के शौचालय, दिव्यांग शौचालय, नल, हेड वॉश, अतिरिक्त कक्ष तोड़ दिए गए, जिसके बाद महीनों से इस स्कूल के दर्जनों छात्र छात्राएं व शिक्षक आदि बेहद परेशान है। ज्यादा जानकारी व शिकायती पत्र डीएम को भेजते हुए ग्राम प्रधान इफ्तिखार अहमद ने बताया कि मेरी पंचायत के राजस्व ग्राम गोवर्धनपुर में कस्तूरबा इंटर कॉलेज का आवासीय परिसर बनाया जा रहा है। इसका निर्माण करने के लिए कंपोजिट विद्यालय का शौचालय, दिव्यांग शौचालय, नल, हैंडवाश, अतिरिक्त कक्ष व अन्य निर्माण तोड़ दिया गया है, जो ग्राम पंचायत महमूदपुर के द्वारा कार्य कराया गया था। अब कंपोजिट विद्यालय में न तो शौचालय है
बालों में छुपा डैमेज कैसे दिखेगा, जानिए फैन टेस्ट से। फैन टेस्ट के बाद रूखे उलझे बाल मतलब है डैमेज। डव इंटेंस रिपेयर का 1/4 मॉइस्चराइजिंग मिल्क और न्यूट्री सीरम। डैमेज रिपेयर शुरू फर्स्ट वॉश से, फिर टेस्ट।
व अन्य निर्माण अन्य निर्माण तोड़ दिया गया है, जो ग्राम पंचायत महमूदपुर के द्वारा कार्य कराया गया था। अब कंपोजिट विद्यालय में न तो शौचालय है, न ही दिव्यांग शौचालय है और न ही नल है। इस स्थिति में स्कूल के बच्चे परेशान हैं। अभिभावक बच्चों को स्कूल नहीं भेज रहे हैं। ग्राम प्रधान ने मांग की है कि स्कूल का निर्माण किस आधार पर व किसकी अनुमति पर तोड़ा गया व स्कूल में निर्माणाधीन परिसर ठेकेदार को तोड़ने व निर्माण करने का प्रस्ताव किसकी अनुमति से हुआ है। इन सब बातों व मामले की जांच कराकर उचित कार्यवाही करते हुए अतिशीघ्र शौचालयों आदि का निर्माण कराया जाए ताकि स्कूली बच्चों व शिक्षकों की समस्या खत्म हो सके। वहीं शिक्षकों, स्कूली बच्चों व अभिभावकों ने बताया कि उनको पानी व शौचालय के लिए स्कूल से 200 मीटर दूर जाना पड़ रहा है। 3 महीनों से इस परेशानी का दंश झेल रहे सभी ने शौचालय आदि के निर्माण की मांग उठाई है। वहीं वरिष्ठ निरीक्षण अधिकारी विक्रम सिंह ने बताया है कि मामला गंभीर है, जांच कराकर जल्दी ही इस समस्या का समाधान कराया जाएगा। वहीं क्षेत्र में चर्चा ये भी है कि इस काम को अंजाम देने वाला कस्तूरबा विद्यालय का ठेकेदार बाहरी है, लेकिन स्थानीय कुछ लोगों ने ठेकेदार व अधिकारियों के साथ मिलकर साजिश के तहत स्कूल के शौचालय आदि को तुड़वाया है। seohara से नजम सिद्दीकी की रिपोर्ट।
क्या नाम है आपका?
अनीता देवी।
कौन से गांव की?
गोवर्धनपुर के यहीं की।
क्या मामला है इस स्कूल में आज?
यही परेशानी है, पानी की परेशानी है।
अच्छा, पानी कहाँ से लाना पड़ता? दूर से लाना
और दूर से दूसरों के यहाँ से लेने जा रहे।
अच्छा,
शौचालय नहीं है।
हाँ, शौचालय नहीं है, परेशान है लड़की, बहुत परेशान है।
शौचालय भी नहीं है।
अच्छा, काफी परेशानी है
और बहुत परेशानी सर,
कई महीने से परेशानी है।
बच्चों को भी, छात्र छात्राओं को काफी परेशानी। ठीक आपका क्या मामला है यहाँ?
बबली। मामला तो सारी परेशानी, बच्चे दूसरे शौचालय में जा रहे हैं, पानी नहीं है।
अच्छा,
पानी की भी परेशानी, बच्चे दूसरों के नलों पर चला रहे हैं।
कितने महीने हो गए?
महीना तो कई साल महीने हो गए, 3 महीने हो गए।
3 महीने से क्या यही दिक्कत चली आ रही है?
हाँ, यही चल रही है।
यही दिक्कत चल रही है।
लड़की भी जब बड़ी बड़ी लड़की हैं, सारी जवान लड़की हैं, सारी उधर से इधर उधर जाना।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम Deepa Rani,
अच्छा, कहाँ कार्यरत हैं आप?
junior high school Govardhanpur.
क्या मामला है इस गोवर्धनपुर के स्कूल में?
Govardhanpur में कस्तूरबा का निर्माण कार्य चल रहा है यहाँ पर, और उसकी वजह से हमारे स्कूल के जो शौचालय है और नल की व्यवस्था बिल्कुल ठप हो गई है, टूट चुके हैं पूरी तरह से।
जी। जी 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 जी
और जुलाई में स्कूल खुला था, तब से कहा गया था हमसे कि इसकी व्यवस्था की जाएगी, किंतु 3 महीने होने को आए हैं, अभी तक कोई व्यवस्था नहीं है।
जी। जी।
बच्चे बहुत परेशान हैं, पानी पीने के लिए दूसरे विद्यालय में जाना पड़ता है, जो हाँ 100 मीटर तो पड़ता होगा यहाँ।
बताओ। हाँ जी, तो फिर और क्या क्या समस्याएं हैं आपको?
हाँ,
बाहर जाना पड़ता है स्कूल को?
शौचालय के लिए बाहर जाना पड़ता है, लड़कियां बड़ी बड़ी हैं उन्हें भेजना पड़ता है बाहर। हाँ, कभी अगर टीचर को जाना पड़ जाए तो स्कूल की व्यवस्था खराब हो जाती है, टीचर को भी बाहर ही जाना पड़ता है।
गांव गांव पानी की व्यवस्था तक नहीं है।
पानी की व्यवस्था तक नहीं है, वाटर कूलर भरवा रखे हैं।
शिकायत कहाँ कहाँ कर दी आपने?
शिकायत तो ABSA के ऑफिस में सर में और bijnor भी पहुंचा दी है, CDO office में भी पहुंचा दी है, DM साहब के संज्ञान में भी है, सब जगह पहुंचा दी है शिकायत, कोई सुनवाई नहीं है, बहुत परेशानी चल रही है यहाँ।
धन्यवाद।
अब खबरों में इतना ही, फिर हाजिर होंगे अभीतक की खास खबरों के साथ, तो देखते रहिए abhi tak। नमस्कार।